प्लीज सब्सक्राइब खबर प्लस 18 फॉर दा लेटेस न्यूज एंड अपडेट एंड प्रेस दा बेल बड़े बीसल पूर बांद से सबसे बड़ी और अच्छी खबर ये है कि बीसल पूर बांद के पूर्ण भरने की संभावना है पूरी तरह व्यापत है और सबसे बात है वो यह है कि त्रिवेणी नदी पर इस समय चल रहा है साथ मिटर का गेज जी हां साथ मिटर पानी जो है त्रिवेणी बनास पर इस समय चल रहा है उस सूरत में अगले 12 घंटे के अंदर बीसल पूर बांद में बढ़ जाएगी पाने की एक्तम तेज रफतार और उस हो गया है त्रिवेणी बनास के गेज पर लगातार नजर बनाये होए है सुबह सही त्रिवेणी पर लगातार गेज बढ़ रहा है और अगर साथ से आर्ट मिटर का गेज अगले 12 घंट तक जारी रहता है तो उस सूरत के अंदर बांद के अंदर जो है पूरा पानी आएग पूरी तरह नजर बनाये हो है कि आखिर जो है कितनी शमता से पानी त्रिवेणी से छोड़ा जा रहा है कब तक वो पानी पहुंचेगा दो हजार सोला के बाद तीन साल बाद या उसर आ रहा है जब बिसल बुर्बान के गेट खोले जा सकते हैं उस सूरत में खावर प्लस क के साथ ही जिला प्रिशाशन भी अपील कर रहा है कि नदी नालों से जो है लोग दूर रहें जल गरंड शेत्रों में भारी बरसाथ जारी है सभी नदी नाले उपफान पर रहें उस सूरत में लगबख चार से पांच नदियां हैं जो बिसल पूर में पानी पहुंचाती है वो सभी पूर्ण भराव शम्ता के साथ बह रही है और कभी भी बान के अंदर तेज आवक जादा हो सकती है उस सूरत को देख दो बान प्रिशाशन पूरी तरह अलर्ट हो चुगा है तो हजार सोला के अंदर जिस तरह का बहाव त्रिवेणी पर देखा गया था उसके लादियां उफान पर है उस सूरत के अंदर जो है हम सबकी जिम्मेदारी है कि हम सबको अलर्ट रखें वीसल पूर्बान के साथ जिला प्रिशाशन पूरी तरह अलर्ट हो चुका है ऐसी जो सम्भावन आये थी कि जिस तरह का जो हाल देखा था वो सबसे जो है अब मुक्त नजर आ रहा है उस सूरत को देखतो है अब बान प्रिशाशन ने सापत और पर इंतिजामात कर लिये हैं कि बान से गेट खोलने जाने की समावना है तो उस सूरत के अंदर जो है अगले 72 गंटे बहुत मत्पूर्ण है बीसल पूर्बान के लिए जेपूर टॉक अजमेर की लाइफ लाइन बीसल पूर्बान खुशियों की खबर दे रहा है वही त्रिवेणी से जो समाचार मिल रहे हैं लगातार जो अपडेट मिल रहा है कि सुबद 6 बजे से वहाँ पर पानी का लेवल लगातार बढ़ रहा है और ये लेवल हो सकता है अगर लगातार इस तरह से बढ़ता रहा है राज समन चितोड भीलवडा की बरसाच जो जा रही है उसको देखते हैं अगर ये लेवल 10 मिटे तक पहुंसता है तो उस सूरत में इंशित हो जाएगा कि बीसल पूर्बान के अंदर जो पानी वहाँ से डिस्चार्ज हो रहा है वो बीसल पूर्बान को अगले एक दो दिन के अंदर खोले जा सकते हैं जिसकी पूर्बावना है तो बनाए रखे आप हमारे चैनल पर नजर हम देते रहेंगे आपको पल पल का अपडेट क्योंकि बरसाच का जो दोर सा रास्तान पर जो मानसून महरबान हुआ था उसने अपना पूर्बान असर खुश्यों की खबर लेकर मानसून जाते जाते सावन के अंदर आया है तो उस सूरत के अंदर कह सकते हैं कि खुश्यों की बरसाच जो है बिसलपूर के लिए जल्स गरंड शेत्रों में हो रही है और अब ये पानी टॉक के बिसलपूर बांद की और तेज गती से बढ़र झाल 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 झाल